Good morning friends, welcome back to channel MyCute Homegarden. तो सामने जो आपको बीज नज़र आ रहे हैं ये है गोम्फेरना के बीज, और आज मैं आपको गोम्फेरना को बीज से जो है वो ग्रो करना सिखाने वाला हूँ। पूरा process with full update till flowering आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और गोम्फेरना का जो प्लांट है, जब एक बार आप अपने गार्डन में इसको लगा लेते हैं तो ये हमेशा सालों साल तक आपके गार्डन में जो है बना रहता है, क्योंकि बीज उसी गमले में गिरते रहते हैं और नए प्लांट अपने आप ही उगते रहते हैं। उसके अलावा गोम्फेरना के ऊपर बहुत सारे ब्यूटीफुल फ्लावर एक साथ ब्लूम होते हैं और प्लांट भी काफ़ी बुशी होता है। तो ये सामने जो बीज आपको दिखाई दे रहे हैं ये फ्लावर से ही मैंने कलेक्ट किए हैं। तो सबसे पहले बात कर लेता हूं मैं मिट्टी की। तो आपको बता देता हूं कि गोम्फेरना किसी भी तरह की सॉइल में बहुत ही आसानी से जो है वो उग जाता है, लेकिन इसके सीड को जर्मिनेशन करने के लिए एक अच्छी मिट्टी जो है हम तैयार करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके लिए हम 40% सैंड या बालू रेत का इस्तेमाल कर सकते हैं, 40% हम वर्मी कंपोस्ट या खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं और 20% हम गार्डन सॉइल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यही मैंने किया है। और बीजों को गमले में डालने से पहले गमले में पूरी तरह से मॉइस्चर जो है आपको बनाए रखना है, ताकि सीड का जो जर्मिनेशन हो वो आसानी से और जल्दी से हो जाए। तो यही मैंने किया है। जैसे किसान बीज डालने से पहले खेत में हल चलाता है, वैसे ही हम गमले में कुछ इस तरीके से गुड़ाई कर देंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, इन सभी बीजों को जो है वो इसके ऊपर फैला देना है। कोशिश करिएगा कि गैप बना ले। बीज छोटा होने की वजह से एक-एक करके बीजों को उगाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो इसके अंदर हम सैपलिंग या पौध जो है वो तैयार करेंगे और सही समय आने पर उसको एक दूसरे गमले में ट्रांसप्लांट किया जाएगा, ताकि वो एक अच्छी फ्लावरिंग कर सके और एक अच्छा ग्रोथ कर सके। तो अच्छी तरह से बीजों को आपको मिक्स कर देना है। बीज मिक्स भी नहीं करेंगे तो भी कोई बात नहीं, अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं तो ऊपर से सोइल से कवर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट update के साथ। तो फ्रेंड्स welcome करता हूं आपका 10 दिन के बाद। आफ्टर 10 डेज आप देखेंगे, 7 टू 10 डेज, कि जो गोम्फेरना के बीज मैंने उगाए थे उनमें से काफ़ी बीज जो है वो जर्मिनेट होने शुरू हो गए हैं। तो गोम्फेरना के बीजों को जर्मिनेट होने के लिए लगभग सात से दस दिन का जो समय है वो लगता है। तो मिलते हैं update के साथ। तो ये जो update मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ये update लगभग लगभग पंद्रह दिन के आसपास का है। पंद्रह दिन में आप देखेंगे, पंद्रह से सत्रह दिन, पंद्रह से सत्रह दिन में आप देखेंगे कि जो गोम्फेरना है उसके जो ट्रू लीव्स हैं वो भी आने शुरू हो गए हैं और ओवरऑल इसमें जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छा है। मिट्टी के अंदर मॉइस्चर आपको बना के रखना है, ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट update के साथ। तो फ्रेंड्स welcome करता हूं आपका लगभग लगभग 30 दिन के बाद। तो आज हमारे गोम्फेरना को सीड से उगे हुए लगभग एक महीना जो है वो हो चुका है, 30 से 35 दिन ऑन एन एवरेज। उसके अंदर इस प्लांट ने जो है वो बहुत अच्छी ग्रोथ कर ली है और गमले में काफ़ी हेल्दी प्लांट जो है वो ग्रो हो गए हैं। तो अब सही समय है इनको ट्रांसप्लांट करने का, क्योंकि एक गमले में इतने सारे प्लांट जो है वो अच्छी ग्रोथ नहीं करेंगे और ऊपर से गोम्फेरना का जो प्लांट है वो काफ़ी बुशी होता है, जिसकी वजह से एक गमले में एक प्लांट को ही अगर उगाया जाए तो ज़्यादा अच्छा है। अगर आपके पास गमलों की कमी है तो एक गमले में तीन प्लांट आप उगा सकते हैं बारह इंच के गमले में, क्योंकि सीड से प्लांट उगाने से हमारे पास बहुत ज़्यादा मात्रा में पौधे बन जाते हैं। तो देखिए ट्रांसप्लांट करने का सही तरीका आप समझिए। ट्रांसप्लांट करते समय अक्सर ये देखा गया है कि हमारे जो पौधे हैं वो मर जाते हैं, शौक में चले जाते हैं। तो ऐसा ना हो, इसके लिए आपको ख़ास तरीके से इसको मिट्टी से निकालना है और मिट्टी के साथ ही निकालना है। इसकी पौध को कुछ इस तरीके से उसकी मिट्टी के साथ तैयार जो है वो किया जाएगा। ये देखिए, तो उसमें से कुछ पौधे जो है वो मैंने निकाल लिए हैं, बाकी को उसी गमले में छोड़ दिया है। तो इस तरीके से पौध तैयार करने के बाद इसको जो गमला है उसके अंदर लगाया जाएगा। तो ये 12 इंच का गमला है और एक गमले में सिर्फ एक ही पौधा मैं लगाऊंगा। अब आप इसके अंदर किसी भी तरह की मिट्टी का इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं, कोई ख़ास वेल न्यूट्रिशन सॉइल की इसको ज़रूरत नहीं है। तो जैसा भी आप ठीक समझे वैसी मिट्टी का उपयोग कर सकते हैं। और इसके अंदर ये जो प्लांट है वो मैं ट्रांसप्लांट कर दूंगा। तो एक महीने के बाद ऑन एन एवरेज अगर हम कहें कि 35 से 40 दिन के बाद आपका जो प्लांट है वो ट्रांसप्लांट के लिए रेडी हो जाता है। तो आप देख सकते हैं कि इसको मैंने इस गमले के अंदर जो है वो ट्रांसप्लांट कर दिया है। खास बात ध्यान रखिए, ओवर वाटरिंग बिल्कुल ना होने दे।
ट्रांसप्लांट करने के बाद एक वीक तक प्लांट को जो है वो शेड में रखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट update के साथ, वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो फ्रेंड्स welcome करता हूं आपका पौने तीन से तीन महीने के बाद। ऑन एन एवरेज हम कह सकते हैं कि तीन महीने के बाद जो गोम्फेरना है वो फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। अभी पूरी तरह से फ्लावर जो है वो इसके ऊपर खिले नहीं हैं, बहुत ज़्यादा फ्लावर भी नहीं है, प्लांट भी बुशी नहीं है, थोड़ा सा और टाइम इसको लगने वाला, लेकिन फर्स्ट फ्लावर जो है इसके ऊपर ब्लूम हुआ है। और जैसे जैसे टाइम थोड़ा सा बीतेगा इस फ्लावर का जो साइज़ है वो लगातार बड़ा होता चला जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी जगह पे आपको छोटे-छोटे जो बर्ड्स हैं वो नज़र आ रहे होंगे। ये देखिए काफ़ी सुंदर जो फ्लावरिंग है आपको इसके ऊपर देखने को मिल जाएगी और हर ब्रांच के ऊपर आपको फ्लावर जो है वो नज़र आ जाएंगे। ये देखिए तो काफ़ी हेल्दी फ्लावरिंग या मैं कहूँ कि जो बर्डिंग है वो इसके अंदर हो रही है। ये देखिए तो मिलते हैं नेक्स्ट update के साथ। तो फ्रेंड्स welcome करता हूं आपका साढ़े तीन महीने के बाद। आप देख सकते हैं कि साढ़े तीन महीने के बाद आपका जो गोम्फेरना आपने ग्रो किया था उसके अंदर फ्लावर का जो साइज है वो भी बड़ा हो चुका है। बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर जो है वो ग्रो हुए हैं और बहुत सारे फ्लावर जो हैं वो एक साथ ग्रो हुए हैं जो कि आपको नज़र आ रहे होंगे। और भी मैं पूरा प्लांट जो है आपको दिखाता हूँ तो आपको नज़र आएंगे कि काफ़ी सुंदर फ्लावर और बहुत सारे फ्लावर एक साथ ब्लूम हुए और प्लांट जो है वो भी काफ़ी जो बुशी है वो हमारा हो गया है। तो ये ब्यूटीफुल फ्लावर और ये प्लांट आप देख लीजिए कितना अच्छा और बुशी प्लांट जो है वो हमारा ग्रो हो गया है और लगातार इसका जो साइज है वो बढ़ता चला जाएगा। तो बहुत ही जल्दी हमने बीज से जो है वो फ्लावर का प्लांट जो है वो तैयार कर लिया है। तो उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video.